हेलो दोस्तों, आज मैं फिर से आप लोगों के लिए लेकर आ चुका हूँ wifi QR code scanner का part three with Q N A. तो दोस्तों, आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप करे, क्योंकि इस वीडियो में मैं आप लोगों के द्वारा पूछे गए सारे के सारे सवालों का जवाब दूंगा। Wifi QR code scanner को किस तरह से परमानेंटली डिसेबल करना है वो भी बताऊंगा, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में मैं आप लोगों को कोई ऐसा ट्रिक नहीं बताऊंगा जिससे कि आप लोग अपने wifi का वेब सिक्योरिटी लगा के qr code scanner को डिसेबल कर लो। क्योंकि दोस्तों वेब सिक्योरिटी को लगाने के बाद भी हमारे पास जो प्रॉब्लम्स आती है वो एक नंबर में हो गया कि हमारे पास जो भी मोबाइल्स फ़ोन है उनमें से कुछ मोबाइल्स फ़ोन में तो wifi QR code scanner disable हो जाता है, पर कुछ मोबाइल्स फ़ोन में नहीं होता है, जो कि चार चार जी बी रैम या फिर छः जी बी रैम वाला मोबाइल फ़ोन्स हो गया, उसमें क्यू आर कोड डिसेबल नहीं हो पाता है। और उसके बाद दूसरा जो प्रॉब्लम आता है हमारे साथ वो होता है कि किसी भी लैपटॉप्स में हम वेब सिक्योरिटी को लगाने के बाद वहाँ पे अपना wifi को कनेक्ट नहीं कर पाते हैं, वो कनेक्ट ही नहीं होता क्योंकि वो सिक्योरिटी वीक होता है और हमारा लैपटॉप जो है अपग्रेड वर्जन का होता है, तो उसकी वजह से हमारे लैपटॉप या फिर कुछ मोबाइल फ़ोन में wifi कनेक्ट ही नहीं हो पाता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इन सब का सलूशन समाधान क्या है चलिए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों हमने पूरे यूट्यूब पर सबसे पहले एक वीडियो अपलोड किया था जिसका टॉपिक था how to disable wifi QR code scanner. उस वक्त पूरे यूट्यूब के टेक यूट्यूबर्स इस टॉपिक पर वीडियो बना रहे थे, कनेक्ट wifi विदाउट पासवर्ड या फिर connect wifi with help of QR code scanner. और दोस्तों मेरे साथ भी ये प्रॉब्लम हो रहा था, मेरे भी wifi का जो है क्यू आर कोड स्कैन कर लेता था मेरे पड़ोसी लोग या फिर मेरे घर के आसपास जो भी लोग रहते हैं वो लोग। उसके बाद दोस्तों मैंने जो है इस चीज़ को यूट्यूब पर सर्च किया how to disable wifi QR code scanner, और वहाँ पे मुझे एक भी वीडियो नहीं मिला उस टॉपिक के ऊपर और उस प्रॉब्लम्स को किस तरह से हैंडल करना है उसके ऊपर। उसके बाद दोस्तों मैंने क्या किया, अपने wifi का जो है पासवर्ड चेंज करने के लिए अपने राउटर के सेटिंग में गया और वहाँ पे मैंने जब पासवर्ड चेंज किया उसके बाद भी वो स्कैन हो जा रहा था। उसके बाद में मैंने क्या किया, वहाँ पे उसका जो है सिक्योरिटी चेंज कर दिया। दोस्तों जब मैंने सिक्योरिटी के ऑप्शन पे क्लिक किया तो वहाँ पे जो है मुझे चार से पाँच सिक्योरिटी का ऑप्शन दिखा। उसके बाद में मैंने क्या किया कि सभी सिक्योरिटी को वन बाय वन अप्लाई करके चेक किया कि ये किसी में बंद होता भी है या, या फिर नहीं होता है। उसके बाद मैंने जब वेब वाले सिक्योरिटी पे क्लिक किया तो वहाँ पे चार ऑप्शन आ रहा था पासवर्ड का। तो मैंने क्या किया, ऊपर वाले में पासवर्ड को डाल दिया और वहाँ पे उसको अप्लाई कर दिया। उसके बाद जब मैंने कनेक्ट किया तो मेरे मोबाइल फ़ोन में जो है qr code scanner disable हो गया था। उसके बाद दोस्तों मुझे बहुत सारी खुशी हुई कि हाँ भाई कोई ट्रिक काम कर गया। और उसके बाद मैंने क्या किया, अपना एक खुद का यूट्यूब चैनल बनाया ताकि आप लोगों को भी मैं बता सकूं कि भाई इस प्रॉब्लम का सलूशन किस तरह से कर सको, क्योंकि दोस्तों मेरे साथ जब प्रॉब्लम हो सकता है तो आप लोगों के साथ भी ये प्रॉब्लम हुआ होगा ज़रूर। तो उसके बाद मैंने क्या किया, अपना एक यूट्यूब चैनल बनाया और और उसके बाद दोस्तों मैंने जो है अपना फर्स्ट वीडियो यूट्यूब पे अपलोड कर दिया जो कि था how to disable wifi QR code scanner. और दोस्तों देखते ही देखते मेरा वो वीडियो कुछ ही दिनों के अंदर जो है वायरल हो गया, जबकि उस वीडियो का वीडियो एंड ऑडियो क्वालिटी बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। उसके बाद भी वो वीडियो मेरा वायरल हो गया। उसके बाद जब मैंने कुछ दिनों के बाद यूट्यूब पे सर्च किया उसी टॉपिक्स को तब मैंने देखा कि दोस्तों सभी यूट्यूबर्स जो है इसी टॉपिक्स के ऊपर जो है वीडियो बना रहे थे। और जब मैंने किसी एक वीडियो को प्ले करके देखा तो वहाँ पे मैंने देखा कि सभी यूट्यूबर्स जो है और जैसा सेटिंग मैंने अपने वीडियो के अंदर में बताया था उसी तरह के सेटिंग्स को बता रहे थे, उससे कुछ अलग नहीं था। वहाँ पे सब सेम सेम था, सबने जो है वेब सिक्योरिटी को लगा करके वीडियो बना डाली थी। उसके बाद दोस्तों मुझे लगा था कि दोस्तों जब मैं इस वीडियो को यहाँ पे अपलोड कर दूँगा तो हो सकता है कि किसी को लगे कि इस टॉपिक्स पे भी मुझे वीडियो बनाना चाहिए और यहाँ पे जो है उसका परमानेंट सोल्यूशन कोई बता दे, पर किसी यूट्यूबर्स ने जो है ऐसा नहीं किया क्योंकि किसी को भी इससे आगे आता ही नहीं था। उसके बाद जब मैंने अपने वीडियो का कमेंट सेक्शन चेक किया तो वहाँ पे कमेंट आ रहे थे, बहुत सारे कमेंट्स थे, उसमें बहुत सारे सवाल पूछे गए थे कि भाई मेरे पास डीलिंक का राउटर है, कोई बोल रहा था भाई मेरे पास हवाई का राउटर है, टिपलिंग का राउटर है, आप नीतीश के राउटर में बताओ। अलग अलग कंपनीज का राउटर का जो है नाम टाइप करके वहाँ पे पूछ रहे थे कि भाई इस राउटर का किस तरह से हम क्यूआर कोड डिसेबल कर सकते हैं या फिर कुछ अलग राउटर का किस तरह से क्यूआर कोड डिसेबल कर सकते हैं। उसके बाद फिर मैंने एक साल बाद एक वीडियो बनाया था जिसका टॉपिक था hide all router wifi QR code scanner. दोस्तों इस वीडियो में मैंने बताया था कि आप लोग किस तरह से अपने अलग अलग राउटर्स के wifi क्यूआर कोड को डिसेबल कर सकते हो। अगर आपके पास किसी भी कंपनी का राउटर है तो आप लोग उसमें बड़ी आसानी से wifi क्यूआर कोड को डिसेबल कर सकते हो। लेकिन उसके बाद भी दोस्तों आप लोगों का जो है बहुत सारा कमेंट आ रहा था। कुछ मोबाइल में तो wifi बंद हो जाता है पर कुछ मोबाइल में wifi कनेक्ट ही नहीं होता है या फिर बंद होता ही नहीं है। कुछ लैपटॉप में जो है wifi कनेक्ट ही नहीं हो पाता है। इस तरह का जो है बहुत सारा कमेंट आ रहा था और कोई भाई बोल रहे थे कि भाई इसका कोई परमानेंट सोल्यूशन है भी या नहीं, वेब सिक्योरिटी लगाने के बाद और हमारा जो है राउटर का जो है सिक्योरिटी बहुत वीक हो जाता है। इस तरह से जो है आप लोगों का बहुत सारा कमेंट आ रहा था। तो फिर मुझे लगा कि इस वीडियो के ऊपर एक Part-3 बना देता हूँ जिसके अंदर मैं जो है आप लोगों को wifi QR code scanner का जो है पूरा का पूरा परमानेंट सोल्यूशन बता देता हूँ, जिससे कि दोस्तों आप लोगों को wifi QR code scanner का कोई झंझट नहीं होगा और इससे जो है आप लोगों को छुटकारा मिल जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो के बाद में जो है आप लोगों को कोई वीडियो नहीं देखना पड़ेगा इस टॉपिक के ऊपर। अगर कोई इसका परमानेंट सोल्यूशन आता है तो फिर मैं आप लोगों को इसका Part-4 बना करके मैं आप लोगों को बता दूंगा। तो भाई लोग अगर आप लोग भी अपने wifi QR code scanner से छुटकारा पाना चाहते हैं तो फिर आप लोगों को क्या करना होगा, अपने राउटर के अंदर जो है डबल सिक्योरिटी लॉक को लगाना होगा। आप लोग बोलेंगे कि भाई डबल सिक्योरिटी लॉक क्या होता है, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि एक तो हो जाता है हमारा wifi का स्ट्रॉन्ग पासवर्ड जो कि आप लोग नॉर्मली लगाते हो अपने wifi router के अंदर, और दूसरा हो जाता है हमारा जो है मैक एड्रेस फिल्टर। दोस्तों अगर आप लोग अपने wifi router के अंदर मैक एड्रेस फिल्टर को लगा देते हो, उसके बाद अगर किसी बंदे को आपका wifi का पासवर्ड भी पता चल जाएगा तो भी वो बंदा आपके wifi को कनेक्ट नहीं कर पाएगा, जब तक कि आप उसके मोबाइल फ़ोन में जो उसका wifi मैक एड्रेस है उसको अपने राउटर के अंदर आप खुद नहीं डाल देते हो, तब तक वो बंदा आपका जो है wifi को कनेक्ट ही नहीं कर पाएगा उसके फ़ोन के अंदर।
अगर दोस्तों आप लोगों को ये सेटिंग आता है तो फिर आप लोग ये कर लीजिए, यही परमानेंट सोल्यूशन है इसका। और अगर दोस्तों आप लोगों को ये सेटिंग नहीं आता है तो फिर मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है इसका लिंक दे दिया है, आप लोग इस वीडियो को देख करके जो है इस सेटिंग को सीख लीजिए और अपने wifi router के अंदर कर लीजिए। और अगर आप लोग मेरी पिछली दो वीडियो देखना चाहते हैं जो कि मैंने इससे पहले बनाया था wifi Q R code scanner के ऊपर, तो आप लोगों को उसका भी वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप लोग उसको भी देख लीजिएगा। गुड बाय, धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।